आज की इस वीडियो में दोस्तों एक ऐसा जानकारी देने वाला हूं जो कि वेबसाइट पे Adsense Approval लेने के लिए ऐसा जानकारी किसी ने नहीं बताया होगा यूट्यूब पे, ठीक है। अब इसलिए नहीं बताते हैं, पता नहीं शायद उसका क्या नुकसान हो जाएगा, लेकिन दोस्तों मेरा कोई नुकसान होने वाला नहीं है, मैं आपको हंड्रेड परसेंट बताऊंगा, ठीक है। और गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको मिलेगा तो मिलेगा। तो इस वीडियो में जो है दोस्तों कैसे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा और दोस्तों कौन सा तरीका है जो कि आज तक किसी ने नहीं बताया है, तो इसके लिए इस वीडियो को देखते रहना अंत तक। देख सकते हो दोस्तों स्क्रीन पे कई प्रकार के वेबसाइट पे जो है गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला हुआ है। तो यहाँ पे कैसे, तो यही जानकारी देने वाला हूं आपको कि कैसे गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना है आपको अपने वेबसाइट पे। तो इसके लिए देखते रहना इस वीडियो को अंत तक। अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना है इस वीडियो को लाइक। तो चलिए अब आपसे ज्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं, देखो वेबसाइट किसी भी प्रकार का है आपका, चाहे शायरी है, स्टेटस हो, न्यूज हो या किसी भी कैटेगरी पे हो, या आप एक कैटेगरी पे काम करते होंगे या चाहे आप जो है दस कैटेगरी पे काम करते होंगे। जैसे कि कई लोग होते हैं ना, अर्न मनी पे काम करते हैं, जॉब पे काम करते हैं, शायरी पे काम करते हैं, ठीक है, और न्यूज पे काम करते हैं। तो एक वेबसाइट के अंदर में बहुत प्रकार का कैटेगरी होता है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूं वेबसाइट को ओपन करके, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कि वेबसाइट ओपन हो चुका है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो। और इस पे भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला हुआ है। जैसे कि यहाँ पे कैटेगरी इसी चीज को बोला जाता है। जैसे कि बहुत सारे लोग जो है अर्न मनी पे काम करते हैं, मोटिवेशन पे, blogging, business, YouTube, product, history और मूवी, ठीक है। तो इसे जो है बोला जाता है बहुत सारा कैटेगरी। बाकी बहुत सारे लोग जो है एक कैटेगरी पे काम करते हैं, जैसे कि अर्न मनी पे या मोटिवेशन पे, ठीक है, इसी प्रकार का एक कैटेगरी पे या नहीं तो बहुत सारे कैटेगरी पे। तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों कि टेंशन छोड़ दो कि किसी किसी ऐसे वेबसाइट पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलता है। सभी वेबसाइट पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता है। तो यहाँ पे मेरा मेन काम है दोस्तों आपको जानकारी देना कि गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलता है। देखो सबसे पहले जो है आपको कुछ जानकारी दूंगा जो कि हर वीडियो के अंदर मैं बताता रहता हूं। अगर आप उस वीडियो सबको नहीं देखे हो तो इस वीडियो के अंदर में भी बता देता हूं कि सबसे पहले करना क्या पड़ता है गूगल एडसेंस के लिए, ठीक है। दोस्तों आज तक नहीं गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको मिला है ना, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। इस वीडियो को कहीं पे कट मत करना। इस वीडियो के अंदर में दोस्तों आपको कुछ अलग से हटके जानकारी मिलने वाला है, तो इसीलिए जो इस वीडियो को कट मत करना। देखो दोस्तों, सबसे पहले होता क्या है कि Website क्रिएट होता है। अगर आपका Website नहीं क्रिएट हुआ है तो नीचे फुल कोर्स का लिंक दे दिया हूँ, नीचे फुल कोर्स को देख के आप अपना Website क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको Website क्रिएट करने में दिक्कत है तो वो फुल कोर्स बिल्कुल फ्री है, उसे देखने के लिए आपका एक भी रुपया नहीं लगेगा। बाकी दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पास टाइम नहीं होता है, तो वो जो है Website भी क्रिएट करा सकते हैं किसी से। बाकी अगर मेरे से Website क्रिएट कराना चाहते हो तो मेरा WhatsApp कॉन्टैक्ट भी मिल जाएगा, ठीक है, उस पर क्लिक करके आप मेरे से WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी चलिए दोस्तों, अगर आपका Website क्रिएट है तो देखो यहाँ पे करना क्या होता है। सबसे पहले देखो आपको एक यूनिक Website जो है क्रिएट करना है, गूगल पे सर्च करना है, ठीक है। जो भी आप अपने Website का टाइटल दे रहे हो उसे सर्च करना है कि कहीं उस प्रकार का Website पहले से तो नहीं ना है, ठीक है। अगर नहीं है तो फिर आप उस प्रकार का Website बना लो। उसके बाद जो है दोस्तों यूनिक पोस्ट, ठीक है, आप जो है कम से कम तीस पोस्ट लिख लो और खुद से लिखो, ना चैट जीपीटी यूज करो ना किसी एआई टूल को यूज करो, ठीक है। और दोस्तों जैसे कि गूगल से आप लोग फोटो डाउनलोड कर लेते हो, ठीक है, गूगल से भी फोटो डाउनलोड करते हो तो वो कॉपीराइट नहीं होता है, ठीक है। कॉपीराइट हो जाता है जब जब आप उसको एडिट नहीं करते हो, डायरेक्ट अपलोड करते हो तब, ठीक है। अगर किसी फोटो के अंदर में वाटर मार्क है तो उस वाटर मार्क को कट कर दो, उसके बाद जो है अपने Website पे अपलोड करो। बाकी दोस्तों बहुत सारे जो है नो कॉपीराइट फोटो Website है जहां से जाके आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे पोस्ट की बात हो गई, तो खुद से आपको 30 पोस्ट लिखना है, यूनिक पोस्ट लिखना है, और जो भी पोस्ट लिखोगे तो उसका टाइटल जो है आपको सर्च कर लेना है गूगल पे, ठीक है। गूगल पे सर्च कर लोगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि आप जो टाइटल रखना चाहते हो अपने पोस्ट का कहीं पहले से तो नहीं ना है। अगर पहले से तो अगर पहले से होगा गूगल पे तो आपको करना क्या है कि गूगल पे जो भी टाइटल होगा, ठीक है, पोस्ट का, उससे अलग आप हटके देना, ठीक है। बहुत सारे दोस्तों पोस्ट लिखा रहता है एक ही टॉपिक पे, तो सभी का टाइटल अलग अलग होता है। तो यहाँ पे जो है माइंड का खेल है, आप जो है अपना पोस्ट का टाइटल अलग देना। चलो यहाँ पे पोस्ट की भी बात हो गई फाइनल कि तीस पोस्ट लिखना है। अब दोस्तों आपको अपने Website पे एक अच्छा सा जो है थीम ऐड करना है, ठीक है, थीम ऐड करना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, थीम थीम के अंदर में ऐड कर, थीम ऐड करने के बाद जैसे कि इसके अंदर में सभी वर्किंग बटन होना चाहिए, जैसे Home, यहाँ पे मेनू है, ठीक है, इस सब का कस्टमाइज होना चाहिए, इस पे कोई भी क्लिक करे तो काम होना चाहिए, ठीक है, ये नहीं कि ये काम ना करे। बाकी दोस्तों यहाँ पे आपको बताऊं कि देखो यहाँ पे सोशल आइकॉन भी ऐड करना बहुत जरूरी है, ठीक है, क्योंकि एक Website को Website के तरीके से अगर आप नहीं कस्टमाइज करोगे तो फिर गूगल Adsense का Approval लेने में दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं होता है कि बस जैसे मर्जी वैसे डिजाइन कर दिया और आपको गूगल Adsense का Approval मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है। एक Website को Website के तरीके से डिजाइन करना पड़ता है। तो चलो यहाँ पे जो है सोशल आइकॉन भी ऐड होना चाहिए। चाहे आपके पास दो है, तीन है, चार है, कोई दिक्कत नहीं। बेशक से आपके पास Facebook है, ठीक है, Instagram का भी प्रोफाइल बना लो, Pinterest का भी बना लो, Twitter का भी बना लो, Youtube है तो ठीक है, नहीं तो Facebook, Pinterest और Twitter और Instagram भी चल जाएगा, ठीक है, चार भी चल जाएगा। बाकी जितना भी आप ऐड कर सकते हो वो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जो है दोस्तों फिर होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि डिजाइन सही से करना, और यहाँ पे जो है एक पॉपुलर पोस्ट का जो होता है ऑप्शन, वो भी आपको एनेबल करके रखना है, ठीक है। उसके बाद जो है दोस्तों यहाँ पे होता क्या है कि कैटेगरी का भी ऑप्शन आपको ऑन करके रखना है, ठीक है। अब उसके बाद जो है दोस्तों नीचे की ओर आने के बाद यहाँ पे अबाउट होता है सभी थीम के अंदर में, तो अबाउट में भी आप कुछ लिख देना, ठीक है। उसके बाद जो है दोस्तों अगर आपके पास जीमेल आईडी है तो जीमेल आईडी ऐड करने का थीम के अंदर में ऑप्शन होगा तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। बाकी उसके बाद जो है दोस्तों फूटर कॉपीराइट जो है चेंज कर लेना, ठीक है, ये सब काम कर लेना, ये एक भी स्टेप आपको नहीं छोड़ना है। बाकी दोस्तों यहाँ पे जैसे कि privacy policy, contact us, about us, ये तीनों बटन को जरूर ऐड करना, ठीक है। अगर यहाँ पे ऐड नहीं करोगे तो फिर गूगल Adsense का अप्रूवल लेने में दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जितना भी चीज आपको बताऊं दोस्तों, इन सभी स्टेप को पूरा कर लेना। जैसे कि 30 पोस्ट का टारगेट पूरा कर लेना, उसके बाद थीम डिजाइन जो है सही से कर लेना। उसके बाद जो है दोस्तों आ जाती है बात गूगल सर्च कंसोल की, ठीक है, कि आपका Website जो है गूगल सर्च कंसोल के अंदर में ऐड होना चाहिए। अगर गूगल सर्च कंसोल के अंदर में भी ऐड नहीं है तो फिर आपका जो Website है वो रिजेक्ट हो जाएगा, उस पर गूगल Adsense का अप्रूवल नहीं मिलेगा। और 100% ये मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है, कि Adsense रिजेक्ट हो जाएगा अगर गूगल सर्च कंसोल के अंदर में आपका Website सही से ऐड नहीं है तो। देखो गूगल सर्च कंसोल के अंदर में होता क्या है कि तीन काम होता है। पहला काम होता है कि आप अपने Website को ऐड करते हो। उसके बाद जो है दोस्तों आप अपने Website का साइड मैप क्या है कि ऐड करते हो, ठीक है। देखो साइड मैप होता क्या है कि सभी जो है Website का साइड मैप होता है। अभी मैं साइड मैप ओपन करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। साइड मैप होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे जो है ये लाइन दिया हमने, ठीक है, ये वाला ये लाइन दे दिया। उसके बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा site map dot X M L, ठीक है। तो आपके भी Website का साइड मैप होगा। तो यहाँ पे जो है साइड मैप को करता हूँ ओपन। देखो दोस्तों ये जो है साइड मैप है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे आपके पोस्ट का जो है पूरा यहाँ पे होता है, ठीक है, साइड मैप, उसके बाद पेज का होता है, उसके बाद टेम्पलेट का होता है, उसके बाद कैटेगरी होता है, उसके बाद पोस्ट टैग होता है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे और भी होता है। जैसे कि यहाँ पे पोस्ट का है, इस पोस्ट पे हम क्लिक करेंगे तो साइट मैप के अंदर में जो भी पोस्ट होता है वो यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे गूगल एडसेंस जो है सबसे पहले साइट मैप मांगता है, ठीक है। अगर आपका पोस्ट भी इंडेक्स कराना है तो साइट मैप मांगता है गूगल, ठीक है। गूगल सर्च इंजन जो है साइट मैप मांगता है। होता क्या है दोस्तों कि गूगल एडसेंस जो है बोलता है खुद, ठीक है, कि आपका वेबसाइट जो है गूगल सर्च कंसोल के अंदर में ऐड होना चाहिए। अगर गूगल सर्च कंसोल के अंदर में ऐड रहेगा तो फिर आपके वेबसाइट पे ऑर्गेनिक Traffic आएगा। ऑर्गेनिक Traffic किसे बोला जाता है? जो गूगल के सर्च इंजन से आता है। और जब तक गूगल के सर्च इंजन से आपके वेबसाइट पे Traffic नहीं आएगा तब तक आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी दोस्तों साइट मैप को अगर ऐड करते हो तो ये साइट मैप काम कैसे करता है, जैसे कि मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो है मैं पोस्ट का साइट मैप ओपन करके दिखा दूं, देख सकते हो मेरे वेबसाइट पे इतने सारे पोस्ट है, ठीक है। अब चलिए मैं इसको बैक कर देता हूँ, ठीक। बैक करने के बाद जैसे आप अपने वेबसाइट का जो है साइट मैप ऐड करते हो सर्च कंसोल में, तो सर्च कंसोल का रोबोट जो है यहाँ पे क्या करते हैं कि आके क्रॉल करते हैं, ठीक है। एक एक चीज पे जाके रोबोट जो है क्रॉल करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है होता क्या है कि आपका वेबसाइट सर्च इंजन में आने लगता है, सभी के सभी इंडेक्स होने लगता है। तो चलिए दोस्तों ये साइट मैप आपने समझ लिया, ठीक है। और कैसे गूगल सर्च कंसोल के अंदर में आपको अपना वेबसाइट ऐड करना है तो दोस्तों फुल कोर्स के अंदर में ही बता दिया हूँ, ठीक है। जो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फुल कोर्स है और वो फुल कोर्स बिल्कुल फ्री है। तो यहाँ पे तीन स्टेप मैं आपको बता दिया हूँ। सब, सबसे पहले आपको पोस्ट टारगेट कंप्लीट करना है, जो कि तीस पोस्ट होना चाहिए यूनिक, कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं होना चाहिए, चैट जीपीटी से भी नहीं लिखा होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपका थीम डिजाइन होना चाहिए। उसके बाद जो है दोस्तों आपका वेबसाइट जो है गूगल सर्च कंसोल के अंदर में ऐड होना चाहिए और उसका साइट मैप भी जो है ऐड होना चाहिए और आपके वेबसाइट का ऑनरशिप भी वेरीफाई होना चाहिए, क्योंकि गूगल सर्च कंसोल में तीन काम होता है, ठीक है। जब आप फुल कोर्स को देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जो है आपको बता दिया हूँ तीनों के बारे में। अब दोस्तों यहाँ पे बात आ जाती है कि हमारा वेबसाइट सही है और आप लोगों का भी वेबसाइट सही होगा, अगर पहले से बना होगा तो मैं गारंटी देता हूँ सही होगा, आपके हिसाब से सही है। लेकिन एक बार जाके फुल कोर्स को देख लेना, अगर कोई भी कमी होगा तो फुल कोर्स को देखने के बाद आप अपने वेबसाइट को सही कर सकते हो, ठीक है। अब इतना करने के बाद दोस्तों होता क्या है, जैसे कि आपका वेबसाइट कंप्लीट हो जाता है, ठीक है, तीन काम करने से। अब यहाँ पे करना क्या है कि गूगल एडसेंस के साथ आपको अपने वेबसाइट को कनेक्ट करना है। अब गूगल एडसेंस के साथ कैसे कनेक्ट करना है, अगर आपको पता नहीं है तो फुल कोर्स के अंदर में ही बता रखा हूँ।
कि कैसे गूगल एडसेंस के साथ आपको अपना वेबसाइट कनेक्ट, ठीक है, पूरा कंप्लीट जानकारी दे रखा हूँ फुल कोर्स के अंदर में। अब दोस्तों गूगल एडसेंस के साथ कनेक्ट कर देते हो तो आपको जो है पंद्रह दिन रुकना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो है गूगल एडसेंस का ही रूल है। अगर आप अपने वेबसाइट को ऐड करते हो तो पंद्रह दिन के बाद आपके जीमेल पे एक नोटिफिकेशन आता है जिसमें लिखा रहता है गुड न्यूज। अगर गुड न्यूज लिखा हुआ है तो समझ लो आपके वेबसाइट पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल गया, नहीं तो फिर होता क्या है कि आपका वेबसाइट रिजेक्ट हो जाता है। अगर रिजेक्ट हो जाता है तो क्यों रिजेक्ट हो जाता है, पहले ये चीज देखना है, ठीक है। और यहाँ पे जो दो ही प्रकार का जो है एरर आता है, एक जो आता है प्राइवेसी, ठीक है, प्राइवेसी वॉलेशन टाइप का आता है, और एक एरर जो आता है लो क्वालिटी कंटेंट का आता है, ठीक है। अब लो क्वालिटी कंटेंट क्या होता है दोस्तों, जैसे कि आपने पोस्ट लिखा, ठीक है, और वो पोस्ट यूजर के पास गया और उस पोस्ट को यूजर पढ़ रहा है जिसमें कि उसको कुछ नॉलेज नहीं मिला, जो कि कुछ समझ में नहीं आया, ठीक है, वो पोस्ट से उनको यूजर को कोई फायदा ही नहीं हुआ, ठीक है। तो दोस्तों इसे जो है लो क्वालिटी कंटेंट बोला जाता है। और ऐसा कंटेंट तीस कंटेंट लिखना है जो कि एकदम पूरा ही क्वालिटी होना चाहिए, ठीक है, हाई क्वालिटी होना चाहिए, जो कि कहीं से भी कोई भी कमी आपके पोस्ट के अंदर में नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आपने समझ लिया ये चीज। बाकी दोस्तों अगर रिजेक्ट हो जाता है, ठीक है, अगर आपका वेबसाइट सही है, आपको लगता है कि नहीं यार मैं जो है एक भी स्टेप नहीं छोड़ा हूं, मुझे जो है फिर भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल क्यों नहीं मिला, फिर भी मेरा वेबसाइट क्यों रिजेक्ट हो गया, तो अब आपको बता देता हूं वो जानकारी जो कि किसी ने भी नहीं यूट्यूब पे बताता है, ठीक है, इस तरीके से ब्लॉगिंग के बारे में। दोस्तों बहुत सारे लोग तो बहुत तरीके का भाषण करते हैं कि ये करो वो करो, थीम डिजाइन करो, गूगल सर्च कंसोल में ऐड करो, ठीक है, और उसके बाद जो है यूनिक पोस्ट लिखो, ठीक है। और वो भी क्या, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यूनिक पोस्ट जो लिखोगे तो उसके अंदर में एक हजार वर्ड होना चाहिए, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, एक हजार भी वर्ड लिखने की कोई जरूरत नहीं है। आपको जो है तीन सौ वर्ड लिखने आता है तो तीन सौ भी लिख सकते हो, पाँच सौ भी लिख सकते हो, तीन सौ पाँच सौ से ऊपर जितने वर्ड लिख दो, दो हजार तीन हजार का वो चलेगा, लेकिन तीन सौ से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है, तीन सौ से कम नहीं होना चाहिए। वैसे तो मैंने देखा है कि डेढ़ डेढ़ सौ वर्ड वाले पोस्ट पे भी जो है गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता है, दो दो सौ पोस्ट वाले वर्ड पे भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता है, लेकिन दोस्तों आपको तीन सौ से कम वर्ड नहीं लिखना है, उससे ऊपर जितना हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तीन सौ से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बता दिया हूँ।
बाकी दोस्तों वो जानकारी अब दे देता हूँ जो कि यूट्यूब पे जानकारी नहीं देता है, वो कौन सा है। तो देखो यहाँ पे जो है सभी लोग बता दिया हूँ पहले कि सभी लोग अपना अपना जो है भाषण देता है कि ये करो वो करो, ठीक है, थीम डिजाइन करो, थीम कस्टमाइज करो, सेटिंग करो, सीओ सेटिंग करो, बहुत प्रकार की सेटिंग करो, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं जो आपको बताया हूँ बस यही काम करना होता है यार गूगल एडसेंस के लिए, और उसके बाद कोई काम नहीं करना होता है। जैसे आप अपने Website को गूगल सर गूगल एडसेंस के साथ कनेक्ट करते हो तो अगर अप्रूवल नहीं मिलता है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। एक बार में आज तक किसी को अप्रूवल मिला ही नहीं है, ठीक है। कितनों भी बड़ा Blogger होगा ना तो उसको एक बार में गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिला होगा। और दोस्तों एक चीज आप देखते हो यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो में बताता है कि एक दिन के अंदर में गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाता है, एक हफ्ते के अंदर में मिल जाता है, ठीक है, और 24 घंटे के अंदर में मिल जाता है। ये सब फेक बात है, ये सब गलत बात है, ठीक है। मुझे भी मिला है एक दिन के अंदर में गूगल एडसेंस का अप्रूवल, लेकिन वो कैसे मिला है? जैसे कि मेरा Website था ब्लॉग स्पोर्ट डॉट कॉम पे, ठीक है, तो हमें जो है डोमेन लेना था, ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम पे था, तो मेरा Website जो है अप्रूव था, ठीक है, उस पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल गया था। लेकिन बाद में चल के हमने उसके अंदर में डोमेन ऐड किया, ठीक है, तो वो Website तो पहले ही से अप्रूवल था, तो उसके अंदर में जो हमने डोमेन ऐड किया है ना, तो हुआ क्या कि एक बार मैंने ऐड किया तो मेरा Website रिजेक्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद मैंने फिर से अप्लाई किया तो एक दिन के अंदर में मेरा Website अप्रूव हो गया, ठीक है। तो मुझे भी जो है एक दिन के अंदर में मिला है, लेकिन किस Website पे, जिस Website पे पहले से ही अप्रूवल था, ठीक है। और नए Website पे पहली बार में कभी गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलता है, और ना तो एक दिन के अंदर में मिलता है, ना 24 घंटे के अंदर में मिलता है। पहली बात गूगल एडसेंस का ही कहना है कि आपको जो है 15 दिन रुकना पड़ेगा, 2 वीक रुकना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। आप जब Website को ऐड करोगे तो वहां पे देखना, और मैं बता भी रखा हूं वीडियो के अंदर में कि यहाँ पे देखो लिखा हुआ है 2 वीक रुकने के लिए, ठीक है। और किस प्रकार से नोटिफिकेशन आएगा, क्या-क्या प्रोसेस रहेगा, पूरा जानकारी मैं फुल कोर्स के अंदर में दे रखा हूँ। बाकी चलिए दोस्तों, यहाँ पे अब मेन बात आ जाती है, जैसे कि आपका Website रिजेक्ट हो जाता है तो एक बात बता दूं, आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। वैसे भी आपको बता दिया हूं कि एक बार में किसी को Adsense Approval नहीं मिलता है। अगर जिसको एक बार में Adsense Approval मिल जाएगा ना दोस्तों, तो वो अपने Website पे काम ही नहीं करेगा, ठीक है। और गूगल एडसेंस का अप्रूवल उन्हीं लोगों को मिलता है जो हिम्मत नहीं हारता है, ठीक है, जो अपने Website पे काम करना चाहते हैं, जिसके पास जो है दुख है, जिसके पास जो है परेशानी है, ठीक है, जो मजबूरी में फंसा हुआ है, उसको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता है। और ये चीज गूगल पकड़ लेता है। जैसे कि पहली बार जो है आपका Website रिजेक्ट होगा, ठीक है, दूसरी बार भी रिजेक्ट होगा, तीसरी बार भी हो सकता है रिजेक्ट होगा, लेकिन चौथी बार भी रिजेक्ट होगा, लेकिन पांचवी बार में दोस्तों मैं बता रहा हूँ गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा और इसी तरीके से मिलता है, ठीक है।
लेकिन आपको एक बात बता दूं, अपने Website पे पोस्ट लिखना नहीं छोड़ना है। बहुत सारे लोग जो है दस-दस बार भी अप्लाई कर देते हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी उसका गूगल एडसेंस रिजेक्ट होता चला जाता है। आपका Website बार बार रिजेक्ट होगा, लेकिन आपको पोस्ट लिखते रहना है। गूगल जो है दोस्तों आपसे इम्तिहान लेता रहता है कि अगर मैं इसको अप्रूवल दे दूंगा तो बाद में चल के ये काम करेगा कि नहीं करेगा, या Website को थप करके बैठ जाएगा, ठीक है। क्योंकि गूगल किसी भी यूजर को अगर अपने पास रखना चाहता है तो काम के यूजर को रखना चाहता है, बेफालतू के यूजर को नहीं रखना चाहता है। पहले ही आपको बता दिया हूँ। तो गूगल के नज़र में अच्छे से काम करो, गूगल के नज़र में अच्छे से बनो, और आपके अंदर में जिज्ञासा है काम करने का, गूगल को बताओ। गूगल को ईमेल करके नहीं बताना है। जब आप अपने Website पे डेली काम करोगे ना दोस्तों, उसी से गूगल को पता चल जाता है कि आप कैसा व्यक्ति हो, आप मेहनती हो कि नहीं हो, ठीक है। तो ये सब बात होती है। तो दोस्तों अगर गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलता है एक बार में तो टेंशन नहीं लेना है, दूसरी बार भी अप्लाई करना है, तीसरी बार भी अप्लाई करना है, चौथी बार भी अप्लाई करना है, पांचवी बार भी अप्लाई करना है। लेकिन मैं गारंटी देता हूं दोस्त कि अगर आप एक बार अप्लाई करते हो रिजेक्ट हो जाता है तो आपको अप्रूवल नहीं मिलता है, कोई बात नहीं। दूसरी बार भी अप्लाई करते हो गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलता है, कोई बात नहीं। लेकिन तीसरी बार जब अप्लाई करोगे ना दोस्त तो आपका Website जो है अप्रूव हो जाएगा, ठीक है। गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपके Website पे मिल जाएगा। तो यही सब जो है दोस्तों बात होती है, ठीक है, और कोई ट्रिक नहीं है। बहुत सारे लोग जो है ट्रिक बताते रहते हैं, बहुत सारे जो है लोग जो है पता नहीं क्या-क्या जानकारी देते रहते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सिंपल है, आप अपने Website पे यूनिक पोस्ट लिखो, Website का जो है डिजाइन करो, अपने Website को गूगल सर्च कंसोल के अंदर में ऐड करो, और जब आपका Website सही से कस्टमाइज हो जाए, सब कंप्लीट हो जाए, ये तीन टारगेट, तो चौथा बार में जो है आप अपने Website को गूगल एडसेंस के अंदर में ऐड करो, ठीक है। एक से दो बार में जो है आपको Adsense Approval मिल जाएगा। बाकी दोस्तों एक ही बात को बार बार बताने की क्या जरूरत है, ठीक है, बताने में हमें मजा भी नहीं आता है, तो एक ही बार तो एक ही बात को बार बार बोलने से कोई फायदा नहीं। नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और अपना Website जो है सही करिए फुल कोर्स को देख के, अगर सही नहीं है तो। बाकी उसके बाद अगर आपको Website क्रिएट कराना है मेरे से तो आप जो है हमसे WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकते हो। उस Website में दोस्तों पहले ही से जो है फुल कस्टमाइज रहेगा, डोमेन ऐड रहेगा, सब कंप्लीट रहेगा, सेटिंग कंप्लीट रहेगा, बस उस पे आपको पोस्ट लिखना है और गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको मिल जाएगा, ठीक है। बहुत सारे लोग जो है मेरे पास आते हैं, बोलते हैं कि डायरेक्ट मुझे गूगल Adsense Approval Website दो। दोस्तों गूगल एडसेंस डायरेक्ट जो है Website कभी लेना नहीं चाहिए, ठीक है। हाँ, एक कंप्लीट Website लेना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन डायरेक्ट Adsense Approval Website लेना गलत बात है।
दोस्तों Adsense Approval Website इसलिए नहीं लेना चाहिए डायरेक्ट, क्योंकि पहली बात तो Adsense Approval Website जो है आपको 20 से पच्चीस हजार रुपये में मिलेगा, ठीक है। अगर 20 से पच्चीस हजार रुपये में अगर आप Adsense Approval Website ले भी लेते हो तो फिर आपको जो है एडसेंस का वैल्यू नहीं पता चलेगा, ठीक है, कि Adsense Approval लेने में जो है कितना मेहनत लगता है, ठीक है। तो फिर हो सकता है आप जो है उस वेबसाइट पे सक्सेस भी नहीं होगे, ठीक है, क्योंकि देखो सक्सेस वही होता है जो मेहनत करके किसी चीज को हासिल करता है, ठीक है। तो आपको बता दिया हूँ, अगर आपको लेना है तो हाँ फुल कस्टमाइज वेबसाइट मेरे से ले सकते हो, जिसके अंदर में पूरा पहले से ही सेटिंग रहेगा, डोमेन ऐड रहेगा, ठीक है, सर्च कंसोल के अंदर में ऐड रहेगा, और भी जितने भी प्रोसेस होता है एक वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए वो पूरा कंप्लीट रहेगा, ठीक है। बाकी जो है दोस्तों आपको अगर वेबसाइट चलाने में दिक्कत होगा तो आपको अलग से गाइड भी किया जाएगा व्हाट्सएप के जरिए, ठीक। तो नीचे व्हाट्सएप का जो है मेरा कांटेक्ट है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और Full Course का भी लिंक है। अगर आप वेबसाइट नहीं बाय करना चाहते हो तो Full Course को भी देख के खुद से वेबसाइट क्रिएट कर लोगे। तो दोनों ऑप्शन है दोस्तों आपके पास, दोनों में से किसी को भी यूज कर सकते हो। बाकी दोस्तों Adsense Approval के लिए यही सब जानकारी होता है जो मैं आपको बताया हूँ, बाकी और कोई ट्रिक नहीं है। ट्रिक का मतलब क्या होता है दोस्तों पता है? ट्रिक का मतलब होता है गलत चीज, यानी गूगल एडसेंस कभी कोई ट्रिक को मानता ही नहीं है, ठीक है। अगर आप कोई ट्रिक यूज करते हो तो वो गलत हो जाता है। अब अब जैसे कि किसी को फॉलोवर बढ़ाना है, ठीक है, Instagram पे, या व्यूज बढ़ाना है वेबसाइट पे, तो बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है, ठीक है, जहां पे आप अपने वेबसाइट का लिंक ऐड करोगे और एक मिनट के अंदर में पाँच पाँच हजार जो है Traffic आ जाएगा। उस चीज के बारे में अगले वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। मैं ऐसा किया भी हूँ, ठीक है, लेकिन उस वेबसाइट पे हमें पता है गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलेगा, ठीक है, और आपको भी ऐसा काम नहीं करना है, ठीक है। इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप आपको अगले वीडियो में जानकारी दूंगा। तो दोस्तों इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब, क्योंकि अगला वीडियो जो भी अपलोड होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अगर सब्सक्राइब करके नहीं रखोगे तो दोस्तों इस प्रकार का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको कभी नहीं मिलेगा। तो चलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, ठीक है। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक भी कर देना। बाकी चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।